Unacademy. Let's crack it.
नमस्कार दोस्तों, welcome back to pathfinder. मेरा नाम Nidhi है एंड uh, हम यहाँ पर कर रहे हैं इंडियन पॉलिटी के PYQs, Previous Year Questions. पिछले 10 सालों के क्वेश्चंस हम यहाँ पर कर रहे हैं। इंटेंट सिंपल है, एक तो आपका रिवीजन हो जाए, दूसरा आपको टॉपिक्स आइडेंटिफाई करने में मदद मिले कि ये टॉपिक्स तो हम पॉलिटी के बिल्कुल भी नहीं छोड़ सकते हैं। जैसे कि पिछली कुछ सीरीज हम देख रहे हैं, पिछले कुछ समय से हम देखते भी आ रहे हैं कि there are certain topics जो मैंने अपने फर्स्ट लेक्चर में डिस्कस किए थे कि वो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट हैं आपके लिए, आप उनको बिल्कुल भी मिस नहीं कर सकते हैं, आप अफोर्ड ही नहीं कर सकते हैं उनको मिस करना बेसिकली उन टॉपिक्स को। तो वो एक आइडेंटिफिकेशन यहाँ पर हो जाता है। तो शुरू करते हैं with my introduction here. This is my Telegram channel जहाँ पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं मेरी सभी क्लास की अपडेट शेड्यूल्स पीडीएफ्स के लिए। दोस्तों ये एक स्पेशल एक्सेस कोड है एन डी लाइव टेन, जो कि मेरा एजुकेटर कोड भी है, जिसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं to unlock exclusive content on the platform, जिसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक को क्लिक करना है। आप उसको ओपन करेंगे, एजुकेटर कोड आपसे पूछा जाएगा, एन डी लाइव टेन आप यूज़ करेंगे और आपको बहुत सारे यहाँ पर एक्सक्लूसिव कॉन्टेंट मिल जाएगा। साथ साथ इस कोड के साथ आपको 35% तक का डिस्काउंट मिल जाता है हमारे सभी कोर्सेज में भी। ना अगर मैं बात करूं करोल बाग सेंटर की, तो ये तीन कोर्सेज हम लेकर आए हैं आपके लिए, जहां पर आपको फ्लैट 35% डिस्काउंट फिलहाल मिल रहा है दोस्तों। लेकिन कोड आपको यूज़ करना है N D live ten. G S foundation success programme है ये 2025-26 के लिए। बैचेस 27 जनवरी से शुरू हो रहे हैं। कोई भी जानकारी के लिए आप सेंटर विजिट कर सकते हैं। मुखर्जी नगर सेंटर की अगर मैं बात करूँ तो ये कोर्स यहाँ पर भी हैं, तीन कोर्सेज यहाँ हम लेकर आए हैं आपके लिए। अगेन कोड आपको यूज़ करना है N D live ten to avail 35% discount. Classes यहाँ पर या बैचेस यहाँ पर 29 जनवरी से शुरू हो जाएंगे। किसी भी और जानकारी के लिए आप सेंटर विजिट कर सकते हैं या फिर इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं। नंबर्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी गिवन है, ठीक है। इसके अलावा यूपी प्रयागराज में भी हम एक सेंटर स्टार्ट कर चुके हैं दोस्तों, जहाँ पर बैचेस 23 जनवरी से शुरू हो जाएंगे हमारे। यहाँ पर एडमिशन्स ओपन है for GS foundation success programme 2025-26, जहाँ पर ना केवल UPSC की तैयारी के लिए हम कोर्सेज लेकर आए हैं, बल्कि यूपीपीसीएस के लिए भी यहाँ पर आपको कोर्सेज मिल जाएंगे। क्रैश कोर्स भी यहाँ पर मिलेगा, टेस्ट सीरीज भी यहाँ पर आपको मिल रही है एट ऑफर प्राइस। उस प्राइस को अवेल करने के लिए आपको अगेन मेरा कोड यूज़ करना है N D live ten. This is the number, ये नंबर्स हैं जहाँ पर आप कॉल कर सकते हैं। प्रयागराज सेंटर सिविल लाइंस में सेंटर है, वहाँ भी आप विजिट कर सकते हैं, ठीक है। शुरुआत करते हैं with the first question. So consider the following statements. According to the Constitution of India, a person who is eligible to vote can be made a minister in state for 6 months even if or she is not a member of legislature of the state. Please ध्यान से पढ़िए क्वेश्चन, स्टेटमेंट ध्यान से पढ़िए, ठीक है। According to Representation of People Act 1951, RPA 1951, a person convicted of a criminal offence and sentenced to imprisonment for 5 years is permanently disqualified for from contesting an election even after his release from the prison. इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है आपको बताना है। 1, 2, both, neither. Now वीडियो को पॉज कीजिए, क्वेश्चंस को फिर से पढ़िए, समझने का प्रयास कीजिए, उसके बाद अटेम्प्ट कीजिए, then only move forward and see the answer. Alright, so answer is D. दोनों में से कोई भी स्टेटमेंट सही नहीं है। पहले इसको समझ लेते हैं हम। देखिए, according to constitution of India, हमारे संविधान के अनुसार कोई भी व्यक्ति जो एलिजिबल है वोट करने के लिए उसको मिनिस्टर बनाया जा सकता है in the state for six months. अब यहाँ कंफ्यूजन हो सकता है कि हाँ एलिजिबल है वोट करने के लिए, मिनिस्टर बन सकता है स्टेट में, क्योंकि छः महीने का समय मिलता है उसको लेजिस्लेटिव असेंबली में इलेक्ट होने के लिए, है ना, अगर वो मेंबर नहीं है, एमएलए नहीं है तो। लेकिन यहाँ पर आपको याद करना है, याद रखना है कि वोटिंग एलिजिबिलिटी हमारे यहाँ अट्ठारह साल है, एटीन ईयर्स एंड अबव का व्यक्ति वोट कर सकता है, लेकिन to become an MLA and then become a minister minimum age क्या चाहिए? ट्वेंटी फाइव ईयर्स। गलत है स्टेट, ठीक है। Similarly representation of people act 1955 जो है, यहाँ पर परमानेंट डिस्क्वालिफिकेशन की बात नहीं की गई है, उसमें भी दो साल प्लस का जो कन्विक्शन है उसके बाद दो साल प्लस जितने टाइम का कन्विक्शन है उसके बाद the person can come back and contest in the elections. जितना टाइम कहते हैं, मतलब डिसाइड किया जाता है, उतना उसको डिस्क्वालीफाई किया जाता है दो साल के ऊपर के कन्विक्शन पर, ठीक है। तो परमानेंट डिस्क्वालिफिकेशन यहाँ पर नहीं होता, दोनों ही स्टेटमेंट करा। तो यहाँ पर हर नागरिक जो कि अट्ठारह साल का है, on qualifying date which is first January of the year in that case, unless disqualified, जब तक उसको डिस्क्वालीफाई नहीं किया जाता है, is eligible to be enrolled as a voter, voter बन सकता है। कोई भी individual who is not an MLA can become a minister if he gets himself elected for the state legislature within six months. अगर वो छह महीने के अंदर अपने आप को इलेक्ट करा लेता है, इलेक्ट हो जाता है स्टेट लेजिस्लेचर में, ठीक है, from the date of his appointment, तो छह महीने का टाइम दिया, बिल्कुल सही है स्टेटमेंट। लेकिन वोटिंग एज अट्ठारह है और एक व्यक्ति कंटेस्ट कर सकता है इलेक्शंस में for state legislature at the age of twenty five years, तो इसलिए स्टेटमेंट गलत हो जाता है, ठीक है। सेकेंड स्टेटमेंट जैसा मैंने आपको एक्सप्लेन भी किया है, हमारा सेक्शन एट जो है आरपीए का नाइनटीन फिफ्टी वन का, वो कहता है talks about the grounds of disqualification on conviction of certain offences, ठीक है। इसके अकॉर्डिंग जो कन्विक्टेड कैंडिडेट है वो डिस्क्वालीफाई होता है from being a member of either house of the parliament और state legislature from the date of conviction till the stated time. जितने समय के लिए कहा गया कि इतने टाइम का डिस्क्वालिफिकेशन होगा, यहाँ पर टू इयर्स का कन्विक्शन चाहिए, दो साल से एक दिन भी ऊपर का अगर कन्विक्शन है तो व्यक्ति डिस्क्वालीफाई होता है for the set period of time. It can be four years, it can be five years, ठीक है। This is not permanent, ये परमानेंट नहीं होता, उतने ड्यूरेशन के लिए ही होता है, ठीक है। चलिए, Uh, consider the following statement. The President of India can summon a session of Parliament at such a place as he, she thinks fit. The Constitution of India provides for three sessions of the Parliament in a year, but it is not mandatory to conduct all three sessions. There is no minimum number of days that Parliament is required to meet in a year. कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? One, two, one and three, two and three. Again दस सेकंड का पॉज लीजिए, क्वेश्चन को क्वेश्चन को ठीक से पढ़िए and then only see the answer. यहाँ पर answer is C, one and three. पहली और तीसरी स्टेटमेंट ठीक है, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है अकॉर्डिंग टू आर्टिकल 85।
कि राष्ट्रपति टाइम टू टाइम समन करते हैं, बुलाते हैं एक हर सदन को पार्लियामेंट के to meet at such time and place जहां पर उनको ठीक लगता है, संसद में होता है, ठीक है। बट यहाँ पर ये क्लियर है कि छः महीने का टाइम, छः महीने से ज़्यादा का समय नहीं होना चाहिए ऐसी दो मीटिंग्स। तो मैक्सिमम गैप जो हो सकता है between the two sessions of parliament can be six months, which means minimum दो सेशंस होने जरूरी हैं, ठीक है। समझ में आया? तो पहला तो सही है। Constitution of India provides for three sessions, no, constitution इस तरह की कोई बात नहीं करता। यहाँ पर मैंने बता भी दिया आपको, ये कहा गया है कि राष्ट्रपति बुलाते हैं सत्र को और मैक्सिमम छह महीने का गैप हो सकता है दो सत्रों के, ठीक है। No minimum number of days that parliament is required to meet in India, बिल्कुल सही, कोई भी मिनिमम नंबर ऑफ डेज भी नहीं दिए गए हैं इसमें पार्लियामेंट को मिलना ही मिलना है। तो constitution does not state the three sessions of the parliament should be called in year. Second is wrong, third is correct, there is no provision of minimum number of days. Alright, चलिए next question. The Parliament Prevention of Disqualification Act of 1959 exempts several posts from disqualification on the grounds of office of. The above mentioned act was amended five times. The term office of profit is well defined in the Constitution of India. कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? One and two, three, two and three, one, two and three. Now ये थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन है। अब मैं बिल्कुल एक्सपेक्ट नहीं करती कि आपने actually Parliament Prevention of Disqualification Act 1959 पढ़ा होगा और आप इस स्टेटमेंट को सही कह सकते हैं। नहीं, हमें ये भी नहीं पता है कि ये फाइव टाइम अमेंड हुआ है कि नहीं हुआ है, लेकिन हमें एक चीज़ श्योर क्या पता है कि ये स्टेटमेंट गलत है। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में कहीं भी ऑफिस ऑफ प्रॉफिट को डिफाइन नहीं किया गया है, तो तीसरा स्टेटमेंट गलत है। खैर ये अलग बात है, पिछले एक दो साल से एलिमिनेशन नहीं चल रहा है, लेकिन 2019 का क्वेश्चन है, हाँ 2019 का क्वेश्चन है, तो यहाँ पर एलिमिनेशन चल रहा था, तो यहाँ पर हमने देखना है कि तीन कहाँ कहाँ दिया है, ये तो नहीं है ऑप्शन, तो आंसर हमारा सीधे सीधे ये बन जाता है। ऑलराइट, क्लियर? चलिए, तो आपको अगर थोड़ा भी कुछ पता है, क्लैरिटी है, तो आप उसको सॉल्व कर सकते हैं। अब ऐसा नहीं कि एलिमिनेशन हमेशा के लिए चला गया है, you never know with UPSC, you can get elimination kind of questions in the future also, so be prepared for all these things, ठीक है। चलो, the ninth schedule was introduced in the Constitution of India during the prime ministership of Jawaharlal Nehru, Lal Bahadur Shastri, Indira Gandhi and Morarji Desai. तो यहाँ पर बहुत ही सिंपल एक इंफॉर्मेशन आपके पास होनी चाहिए कि नौवीं अनुसूची संविधान में कब जोड़ी गई। नौवीं अनुसूची संविधान में जोड़ी गई थी फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट से। यहीं पे आंसर मिल जाएगा 1951 में। तो 1951 में कौन थे प्रधानमंत्री? जवाहरलाल नेहरू। कम्स ए। तो article 31 A along with nine schedule they were added by the first amendment act of 1951, जिससे बेसिकली ये लैंड रिफॉर्म्स की तरह थे, जहाँ पे कोशिश ये की गई थी कि जो स्कोप है जुडिशियल रिव्यू का in matters of land reforms and zamindari abolition, उसको रिड्यूस किया जा सके, ठीक है। ओरिजिनली 1951 में नौवीं अनुसूची में तेरह एक्ट्स थे और रेगुलेशंस थे, बट एट प्रेजेंट मतलब 2016 की बात नहीं है, 2017-18 का है ये। The number is 282, अब ज़्यादा हो गए हैं। All right, so this is what the first. खैर ये इन्फॉर्मेशन अगर नहीं भी है तो हमारा काम चल जाएगा, हमें नहीं भी चाहिए ये information, but this is what we need to know. Basically ये था उन नौवीं अनुसूची में कि जो भी एक्ट्स जो हैं नौवीं अनुसूची में आते हैं वो जुडिशियल रिव्यू से बाहर होंगे। खैर ऐसा नहीं है, अब अब नए अमेंडमेंट करके, संशोधन करके ऐड कर दिया गया है कि नौवीं अनुसूची में भी जो एक्ट्स दिए गए हैं उनका भी जुडिशियल रिव्यू हो सकता है, कुछ भी जुडिशियल रिव्यू से बाहर नहीं, ठीक है। So this was the last question for today. I hope आप इसका बेनिफिट ले रहे हैं दोस्तों। As I discuss in the beginning, हमारे जो Unacademy ऑफलाइन सेंटर्स हैं उसके बेहतरीन फीचर्स यहाँ पर आपको दिख रहे हैं। फ्री डेमो क्लासेस, आप मेरा कोड यूज़ कर सकते हैं एन डी लाइव टेन, और फ्री डेमो क्लासेस अवेल कर सकते हैं हमारे ऑफलाइन सेंटर्स पर दोस्तों। उसके अलावा ये सारे बेनिफिट्स आपको मिल जाते हैं, जैसे offline current affair classes, one on one mentorship, educated doubt solving sessions, और कुछ फ्री बीज भी मिलती है हमारे सेंटर में, जैसे free magazine, library and. So that will be all from my side. I hope you like the session. Do not forget to like, share, and subscribe to the channel, and also hit the bell icon so that you get notifications about the latest updates. Thank you so much. God bless. Take care.